यूँ तो मसूड़ों से खून आना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन यदि आपको अपने डेंटिस्ट को देखे हुए कुछ समय हो गया है तो आज ही अपॉइंटमेंट लेनी चाहिए। यकीन जानिए, समय पर अपने डेंटिस्ट की सलाह से नेसेसरी चेंजेस करने से आपकी ओरल हेल्थ में काफ़ी सुधार हो जाएगा। सही ट्रीटमेंट और पर्सनल देखभाल के साथ मसूड़ों से खून बहना जल्द ही बंद हो जाएगा। डॉक्टर को कब दिखाना चाहिए? आज का वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा, खुद ही समझ जाएंगे कि आपको अपने डेंटिस्ट को कब मिलना चाहिए। आज के इस एपिसोड में मैं Dr.Chaitali आपसे मसूड़ों में खून आने अथवा दांतों में ब्लीडिंग होने के कुछ कारणों के बारे में बातचीत करूंगी।
Dental Talk इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए तथा लाइक और शेयर कीजिए। दांतों की बीमारियों से मुक्त स्वस्थ जीवन जिए।
मसूड़ों का रंग गहरा लाल यानी कि लाल बैंगनी होना, मसूड़ों को सिर्फ छूने पर ही दर्द होना, मसूड़ों और दांतों के बीच दूरी बढ़ जाना, मुंह या सांस से बदबू आना, मुंह का स्वाद बिगड़ जाना, ये सब आपकी खराब ओरल हेल्थ की तरफ इशारा करते हैं। क्या आप जानते हैं दांतों से खून आना मसूड़ों से जुड़े रोगों का सबसे कॉमन सिग्नल होता है, लेकिन आपको अंदाज़ा नहीं होगा कि ये बहुत सारे हेल्थ इश्यूज की ओर भी इशारा करता है। मसूड़ों से खून आने के लक्षण। अरे आप डरिए नहीं, दरअसल मसूड़ों के खून आने के दौरान उसके साथ कई इंडिकेशन यानी कि लक्षण संकेत दिखाई दे सकते हैं, जिनमें कोई एक या फिर दो लक्षण आपको सिग्नल देते हैं जिन्हें आपको निगलेक्ट नहीं करना चाहिए। जैसे मसूड़े फूलना। मसूड़ों की सूजन मसूड़ों की बीमारी का पहला स्टेप है। इसमें मसूड़े सॉफ्ट या फिर सूज जाते हैं और कई बार ब्रश करने और फ्लॉस करते समय मसूड़ों से खून आने लगता है। मसूड़ों की सूजन तब भी होती है जब आपकी गम लाइन के साथ प्लाक को ठीक से क्लीन नहीं किया जाता। ये चिपचिपा प्लाक सभी प्रकार के गंदे बैक्टीरिया को जन्म देता है जो मसूड़ों को इन्फेक्ट करते हैं, जिससे ब्लीडिंग और सेंसिटिविटी होती है। इस पर अगर शुरू में ही ध्यान दिया जाए तो मसूड़ों की सूजन को रोका जा सकता है। तो मेरी सलाह है कि इससे पहले कि ये अधिक गंभीर मसूड़ों की बीमारी में बदल जाए, अलर्ट रहिए। नया टूथब्रश। कई बार टूथब्रश भी मसूड़ों की खून बहने का कारण बन सकता है। यदि आप सॉफ्ट ब्रिसल से हार्ड ब्रिसल पर चेंज करते हैं तो कभी-कभी आपके मसूड़ों से खून बहना शुरू हो जाता है। इसीलिए हम डेंटिस्ट सॉफ्ट ब्रिसल्स वाले टूथब्रश का इस्तेमाल करने की सलाह देते हैं, खासकर क्योंकि ये मसूड़ों के दोस्त होते हैं। इसीलिए यदि आपको मसूड़ों से कठोर ब्रिसल्स वाले टूथब्रश से खून आता है तो मेरी चेतावनी पर ध्यान दें। हाँ, लेकिन सॉफ्ट ब्रिसल्स पर जाने के बाद गम लाइन के साथ ब्लीडिंग कुछ बार ब्रश करने के बाद बंद हो जाना चाहिए, वरना डेंटिस्ट की सलाह ज़रूर लें।
नई फ्लॉसिंग या फिर फ्लॉसिंग रूटीन स्टार्ट करना। यदि आपके मसूड़ों से फ्लॉसिंग के बाद खून बहता है और अगर पहले कभी ब्लीडिंग नहीं हुई तो फ्लॉसिंग ही इसका कारण हो सकता है। यदि आपने फ्लॉसिंग से कुछ दिनों की छुट्टी ली है या प्रति सप्ताह फ्लॉसिंग करने के दर में वृद्धि की है तो आप मामूली मसूड़ों से रक्तस्राव देख सकते हैं। एक दो फ्लॉसिंग सेशन के बाद ये मसूड़ों से खून बहना अपने आप ही बंद हो जाना चाहिए। यदि आपके मसूड़ों से फिर भी बार बार खून आता है तो आपको अपने डेंटिस्ट से ज़रूर मिलना चाहिए। मसूड़े और मुंह के आसपास में दर्द होना। periodontitis की बीमारी यानी कि मसूड़ों की सूजन। इस बीमारी में मसूड़े, जबड़े की हड्डी और टिश्यू में इन्फेक्शन हो जाता है, जो आपके दांतों और मसूड़ों को जोड़ता है। periodontitis के कारण आपके दांत लूज हो सकते हैं या फिर गिर सकते हैं। बाद में डेंचर के कारण तो ब्लीडिंग नहीं। जो लोग डेंचर पहनते हैं उन्हें भी कभी-कभी मसूड़ों से खून आ सकता है। हो सकता है कि आपके डेंचर बहुत कसकर फिट होते हैं। अपने डेंटिस्ट या फिर प्रोस्थोडोंटिस्ट से बात करें। यदि डेंचर या किसी और डेंटल इम्प्लांट से तो आपके मसूड़ों से खून नहीं बह रहा। बेहतर फिटिंग के लिए उन्हें इम्प्रेशन लेने की ज़रूरत पड़ सकती है। गर्भावस्था में भी आमतौर पर मसूड़ों से खून बहने की शिकायत पाई गई है, जो कि गर्भावस्था के दौरान होने वाले हार्मोनल परिवर्तन की वजह से मसूड़े अधिक सेंसिटिव हो सकते हैं। तो बस घबराइए नहीं, अपने डॉक्टर को बताइए और उपचार पाइए। वैसे व्यूअर्स, अगले एपिसोड में मैं आपको बताऊंगी कि bleeding gums की देखभाल कैसे कर सकते हैं। क्या आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है? बेल आइकॉन को प्रेस करें, तब फिर मेरे कोई भी एपिसोड मिस न होगा। हीमोफीलिया और ल्यूकेमिया जैसी कुछ सीरियस बीमारियां जिसमें ब्लीडिंग डिसऑर्डर यानी कि रक्तस्राव विकार होता है, वो भी आपके मसूड़ों से खून बहने का एक खतरा बढ़ सकता है। यदि आप ब्लड थिनर यानी कि रक्त को पतला करने वाली दवाइयाँ जैसे कि वॉरफेरिन, एस्पिरिन या फिर हेपेरिन लेते हैं तो आपको मसूड़ों से ज़्यादा खून बहने की शिकायत हो सकती है। विटामिन की कमी, इस बात की तरफ लोग कम ही ध्यान देते हैं। विटामिन सी और विटामिन के की कमी की वजह से भी मसूड़ों से खून बह सकता है। यदि आपके मसूड़ों से खून बह रहा है जो मेरे बताए कारणों से भी नहीं है, तो अपने डॉक्टर से अपने विटामिन सी और विटामिन के के लेवल की जांच करने के लिए कहें। गलत तरीके से काटना, यदि आपके दांत ठीक से अलाइन नहीं है तो काटने की समस्या हो सकती है, जो कि मसूड़ों से ब्लीडिंग का एक और कारण हो सकता है। जो दांत गलत तरीके से अलाइन होते हैं तो गलत जगह पर गलत प्रकार का प्रेशर डालते हैं, खासकर जब आप अपने दांतों को काटते या फिर पीसते हैं। आपके दांतों साथ ही साथ टिश्यू और बोन्स को प्रभावित कर सकती है। यदि आप एक स्थान पर बार-बार दबाव डालते हैं तो मसूड़े पीछे हट जाते हैं और हड्डी खराब हो जाती है, जिससे मसूड़ों की बीमारी और मसूड़ों से खून आने का प्रकार शुरू हो जाता है। असंतुलित काटने के समाधान के बारे में अपने दंत चिकित्सक से ज़रूर बात कीजिए।
बाद में स्मोकिंग और वैपिंग। ये सच है, धूम्रपान और वैपिंग दोनों ही सेंसिटिव bleeding gums के साथ ओरल हाइजीन के लिए अपने रिस्क को बढ़ाते हैं। एक बार जब मसूड़ों से खून आना शुरू हो जाता है तो दांतों और मसूड़ों के बीच फंसे खतरनाक बैक्टीरिया रक्तस्राव में मिल सकते हैं, जिससे और कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। यदि आप इस बात से चिंतित हैं कि धूम्रपान यानी कि वैपिंग आपके मौखिक स्वास्थ्य को कैसे प्रभावित कर सकता है, तो अपने दंत चिकित्सक यानी कि डॉक्टर से ज़रूर मिलिए। अगर आपको धूम्रपान छोड़ना है तो अपने दंत चिकित्सक यानी कि डॉक्टर से धूम्रपान छोड़ने के विकल्पों या फिर कार्यक्रमों के बारे में बातचीत करें। आप जुड़े रहिए, bleeding gums के इलाज की जानकारी शेयर करूंगी अगले वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिए, मुस्कुराते रहिए।